असलाम अलेकूम कैसे हैं आप सर्ब आज मैं बनाने वाली हूँ हैदराबाद का मशूर कुलिहारा राइस या खट्टा चावल भी आप उसे कह सकते हैं और उसके साथ में दो दो चीजे बनाने वाली हूँ एक आलू बैगन की सबजी और दूसरी खड़े मसाले का भुना हुआ कीमा ये कीमा और आलू की सबजी के साथ ही राइस बहुत अच्छा लगता है बहुत मज़ा आता है ये खाने में आप लोग इसे जरूर से ट्राइ करिएगा तो पहले हम बनाएंगे कुलिहारा राइस और अच्छी तरह से क्रैकल जब होने लग जाएंगे ना इसमें से खुश्भू उड़ने लगेगी उसके बाद हमें इसमें आड करना है ये चना दाल मैंने दो कप लिए और इसे भीगा के मैंने रख लिया था मैंने इसे एक गंटे के लिए भीगा के रखा था ये थोड़ा स इसे हमें तोड़ा अच्छी तरह से चला लेना है बून लेना है जब तक इसमें से थोड़ी स्मेल ना उड़ने लगे और अच्छी सी खुश्भू आने लगे इसमें करी पत्ती की और मीची की और मैंने ये चावल भीगा के रखा था एक किलो बासमती राइस मैंने लिया इसे मैंने एक घंटे के लिए भीगा लिया था और भीगा के रखने के बाद इसे हमें नमक डाल कर साधा चावल जैसे हम स्टीम राइस बनाते ना वैसे हमें इस तरीके से स्टीम राइस बना के रख लेना है उसके बाद ये चावल हमें मसाले में क्योंकि एड़ करना है त और दो कप यह है इम्ली का पानी यह बहुत जरोरी है डालना आपको उसके बाद इसे हमें अच्छे से भूनना है बूनने के बाद इसमें हम ठोड़ा ए Display और इसमें अपने तेस् के सापनी आप डालीएगा नमक अठक'll करने के बाद इसे हमें ठोड़ा सा भूनना है कि जो श इसमें तर्फी पानी डालब में करें लिए दीर लमाना यह तो यह बुद्वा सब्सक्राइक बिल्गूल अच्हारा है और मुद्वार्ण में अच्छी तरीकिते हैं तो अब हम बनाएंगे इसके साथ खाने के लिए बुनाऊवा कीमा जो खड़े मसाले में हम बनाने वाले हैं तो पैन में मैंने आयल ले लिया था इसे मैंने तीन प्यास कट करके रखा है और इस प्यास को मैंने तेल में डाल दिया है और यह प्यास को हम ब्राउन करेंगे जब प्यास हमारी हलकी से सॉफ्ट हो गई तो उसमे मैंने आड़ किलो मैंने कीमा लिया था और कीमे में फैट बिल्कुल भी नहीं है और इसमें हम अब आड़ कर देंगे नमक अपने टेस्ट के हिसाब से आड़ करिएगा और इसमें अच्छी तरीकी से भूनना है क्योंकि इ सूफели क्या मैं पैज टाला है मुझे कीमाश धिवाएगा कीमाशन में उत कर देंगातत कीमाशन मेहाम प्याज मेर्ची क्योंकि देख और इने बस को archives भी दाल देंगे गाशन भीा इन यह आलूभान जोड़ मेर्ची सोफिलार मीर्ची और वह लैं से द्वार जान भाट ब तो छोडा सा ग्रांट को प्राउझ यह जांक भाता newer को थोड़ा प्राउन चाहए और चेंज Warrior दो शुड़ा प्राउन को दो इसमें старाईन के प्रीकण सचल और फिर ब्राउन दो के बहुतारो, खफे नुटी जरीकंटनी ट्मूर का बिह आलुीं, हाट टमूर शर सकते हैं कि नुर्काय समद्ज के लिए के लिम्स तरह कृल अडिनी पना नमक दालके में आलो पना बहुतारो मिर्ची हैं ग्याटनी के लिए फृत्श यॉश्फम दालना है खिलीन यह लंकुषते दितावीक अमस्वा श्राइं काथ बसको या लोकीन सब्सक्राइब करणों अगालसान दिन हम को फिल गेली कीकला मुष्टी का यह इसमें कॉंटिटी में एड़ करना है एक चमच गरम मसाला और एक ही चमच लाल मिच पाउडर बस इसके लावा इसमें कुछ भी नहीं डालना है क्योंकि इसमें अलड़ी हम लोगों ने खड़े मसाले डाले तो बस यह ऐसी रहेगा बुना-बुना और बहुत ही टेस्टी बन अगर थोड़ा भी पादी हो इसमें तो भी ड्राय हो जाए तो अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजेगा चैनल पर नए है तो वीडियो को सब्सक्राइब करके ही जाएगा और मेरी हरी कीमी की रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड है आ बहुत मज़ेदार लगता है बहुत मज़ाता है मैं डिशाओट कर दिखा रही हूं आप चावल देखे कितना अलग अलग है इतना टेस्टी होता है ना इसका और यह सब्सक्राइब बनाई और आप खाईए आपको बहुत मज़ाएगा और इसके साथ अलोबेंग बैगन की आप जरूर से बना के खाईए और ट्राइ करिये और मेरे फेस्बुक पेज को और इंस्टा को भी फॉलोग करिये मिलेंगे हम नेक्स रेसिपी में जब तक अपना बहुत सारा खाल रखिये मेरे दुआ करिये और ऐसी बहुत सरी रेसिपी में जल्दी लेकर रहूंगे और तक्स एक भॉच्चिंगा।